नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बहुत ही बेहद महत्वपूर्ण जानकारी देने जा रहा हूँ, इसलिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, आज की जो वनस्पति है, आज की जो जड़ी बूटी है, बहुत ही खास और बहुत ही लाभकारी है। दोस्तों, आप देख रहे हैं, हम एक बंधे के आसपास हैं, चारों तरफ पानी लगा हुआ है, नदी का इलाका है। दोस्तों, यहाँ पर देख रहे हैं आप, बहुत ही मुश्किल जगह है। मैं यहाँ से गुजर रहा था तो हमको ये वनस्पति, ये जड़ी बूटी दिख गई, तो हमने सोचा कि इसके बारे में आपके साथ कुछ जानकारियाँ शेयर कर दूँ। दोस्तों, इस जड़ी बूटी, इस पौधे का यानी इस वनस्पति का नाम है कठकरंज। ये करंज की एक प्रजाति है। करंज कई तरह का होता है, लेकिन दोस्तों यह कठकरंज है। आप देख रहे हैं, इसकी पत्तियां आप देख लीजिए अच्छे से, भली बात देखिए, जहाँ से भी पत्ती या जहाँ से भी डंठल आपको दिखेगा, हर जगह आपको कांटे ही कांटे इसमें नज़र आते हैं। हर जगह कांटे हैं दोस्तों। बहुत ही बचा करके ये ध्यान देना पड़ता है और आप लोगों को दिखाना पड़ता है। कहीं भी ये आपको चुभ सकते हैं, टेढ़े टेढ़े कांटे आपको दिख रहे हैं। ये देखिए, वीडियो के माध्यम से मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, बहुत ही नुकीले कांटे इसके होते हैं। तो आप अच्छे से देख लीजिए और भली भांति इसकी आप पहचान कर लीजिए। यह बहुत ही औषधीय पौधा है दोस्तों, इसके बहुत सारे औषधीय लाभ हैं। आज की वीडियो में हम इस कठकरंज के फ़ायदों के बारे में बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, यदि वीडियो और जानकारी थोड़ी सी भी पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमारा मनोबल बढ़ जाता है और हम आपके लिए ऐसी जानकारियाँ लेकर आते रहते हैं। दोस्तों, इसकी जो पत्तियाँ होती हैं, यह शुगर को समाप्त करने के लिए बहुत ही रामबाण औषधि की तरह से काम करती हैं। अगर आपको शुगर से ज़्यादा परेशानी रहती है या परेशान रहते हैं, शुगर से एकदम से आप परेशान हो चुके हैं, आपका शुगर लेवल घटने का नाम नहीं ले रहा है, तो उसके लिए इसकी पत्तियों का भी प्रयोग कर सकते हैं दोस्तों। बाद में मैं इसका फल आपको दिखा दूंगा। इसके फल जो होते हैं, फल में इसके बीज होते हैं, वो बीज भी बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। किस तरीके से आपको इसका प्रयोग करना रहेगा, आइए जान लेते हैं। देख लीजिए दोस्तों, ये इसकी पत्तियां हैं और आप देख रहे हैं पीछे साइड जो है ये बहुत ही नुकीले धारदार कांटे लगे हुए हैं। बड़ी मुश्किलों से हमने इसको तोड़ा है। इसको बचा बचा करके तोड़ना होता है या किसी औजार या किसी हथियार के हिसाब से इसको तोड़ना होता है। ये जो इसके नुकीले कांटे होते हैं चुभ जाते हैं, फट से हाथों में चुभ जाते हैं। हमने तोड़ते हुए देखिए हमारे हाथों में भी चुभ गया है, तो बचा करके तोड़ना रहेगा। अगर आपको शुगर की प्रॉब्लम है, शुगर आपका घटने का नाम नहीं ले रहा है दोस्तों, तो आप क्या करें, इस कटकरंज के जो ये कोमल कोमल पत्तियाँ आप देख रहे हैं, इन पत्तियों को लें और इन्हें पीस करके, धो करके अच्छे से पीस लें और पीस करके इसका रस निकाल लें। कम से कम 20 एम एल की मात्रा में इसका रस आप लें।
और कंटिन्यूअस सुबह खाली पेट इसका सेवन करें। दोस्तों, एक सप्ताह मात्र इसका प्रयोग कर लेते हैं इसकी पत्तियों का आप, तो आपका जो शुगर लेवल है एक सप्ताह बाद आप अगर चेक कराएँगे तो देखेंगे आपका शुगर लेवल एकदम से कंट्रोल दिखेगा, एकदम से वो लेवल पे आ जाएगा। और अगर आपको ज़्यादा शुगर की परेशानी है तो कुछ दिन तक इसको और भी पी सकते हैं, पंद्रह दिन तक पी सकते हैं या बीस दिन तक पी सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा अगर आपकी यूनिटी स्ट्रांग नहीं है, यूनिटी से लेकर के आप परेशान हैं, बार बार आपको सर्दी खांसी या जुकाम या बुखार हो जाया करता है, तो इसकी पत्तियों का जो रस है इसे लीजिए दस एम एल की मात्रा में, इसे हल्का सा गर्म करिए और इसमें थोड़ा सा काला नमक मिक्स करके कंटिन्यूअस सुबह में सेवन कीजिए। इससे आपकी यूनिटी बढ़ेगी, स्ट्रांग होगी, आपकी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है वह बढ़ जाएगी, आपको कोई दिक्कत या कोई परेशानी किसी मौसम के बदलाव के साथ नहीं होगा। यह इतनी फ़ायदेमंद होती है इसकी पत्तियों का जो रस होता है। दोस्तों दोस्तों अगर आपको बुखार की हमेशा प्रॉब्लम रहती है, बुखार से आप ज़्यादा परेशान रहते हैं, तो अभी मैं आपको इसका फल दिखा दे रहा हूँ। इसके फल बड़े मुश्किल से हमको तोड़ने पड़ेंगे, बहुत ही मुश्किल है। यहाँ पर आप देख रहे हैं बहुत ही दिक्कत भरी जगह है। यहाँ पर कांटे भी लगे हुए हैं इसके, और इसके कांटों में ही इसका जो है कि फल है। आप देख रहे हैं ये फल इसका है, तो इसको निकालने में हमको मुश्किल होगी आपको, लेकिन हम आपको तोड़ करके इसका फल भी आपको दिखा दे रहे हैं। ये देखिए इसका फल है दोस्तों, आप देख पा रहे हैं ये इसका फल है। इसमें भी देखिए कांटे ही कांटे नज़र आ रहे हैं। इसके अंदर आप इस फल को तोड़ेंगे तो इसमें से बीज निकलता है। ये देखिए दोस्तों, ये कटकरंज का बीज आपको दिख रहा है, ये इसका फल है और इसके अंदर देखिए ये बीज है। अगर आपको बुखार की प्रॉब्लम है, कितना हो पुराना से पुराना बुखार है, कोई भी बुखार हो, उसके लिए आप क्या करें, इस बीजों को आग में भून लें। भूनने के बाद इसको तोड़ेंगे तो इसमें से सफ़ेद सफ़ेद भाग निकलता है, उसका आप पाउडर बनाएंगे। पाउडर बना करके पाँच ग्राम की मात्रा में मात्र लेना रहेगा सुबह और शाम। अगर आप इसका सेवन करते हैं तो दोस्तों पुराना से पुराना कैसा भी बुखार हो, चाहे मलेरिया हो, टाइफाइड हो या डेंगू बुखार हो, कोई भी बुखार हो, वो जड़ से समाप्त हो जाएगा। दोस्तों दोस्तों ये कटकरंज का जो बीज होता है बहुत ही फ़ायदेमंद होता है बुखार के प्रॉब्लम के लिए। इसके अतिरिक्त दोस्तों अगर डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है, अगर पत्तियों का सेवन आप नहीं करना चाहते हैं तो इन फलों को आप लेंगे। ये जब फल पक जाते हैं तो उसके बाद इन बीजों को ले लीजिए और इन्हें अच्छे से सुखा लीजिए। सुखा करके इसका पाउडर बना करके आप स्टोर करके रख सकते हैं। और इस पाउडर की मात्रा आप कंटिन्यूअस 10 ग्राम की मात्रा लीजिए। अगर आप शुगर से ज़्यादा पीड़ित हैं, ज़्यादा परेशान हैं, तो आप 10 ग्राम की मात्रा में इसके जो बीज का पाउडर है वह आप सेवन करिए। इससे आपका डायबिटीज़ बहुत ही जल्द कंट्रोल होगा और आपको कोई दिक्कत और कोई परेशानी नहीं होगी।
दोस्तों, बहुत ही लाभकारी ये औषधि है। अगर आपको चेहरे पर कील मुहासे इत्यादि की अगर प्रॉब्लम रहती है दोस्तों, तो इसके ये जो फल आप देख रहे हैं, कच्चे कच्चे फलों को पीसिए, इसका पेस्ट बना करके अपने चेहरे पर लगा लीजिए। पाँच मिनट मात्र छोड़िए। पाँच मिनट के बाद आप क्या करिए कि उसको ठंडे पानी से या हल्के गुनगुने पानी से धोकर साफ़ कर लीजिए। दोस्तों, इससे क्या होगा कि आपके चेहरे की जितने भी परेशानियाँ हैं, प्रॉब्लम है, वह दूर होगी और आपके चेहरे पर नेचुरल निखार आएगा। अगर आपको दांत खाज खुजली की प्रॉब्लम है दोस्तों, तो इन बीजों का पेस्ट आप वहाँ पर लगाएं। दो से तीन दिन मात्रा लगाने से ही आपकी दांत खाज खुजली है वो जड़ से समाप्त हो जाएगी। इतना फ़ायदेमंद होता है ये कटकरंज का जो बीज का ये अंदर वाला जो भाग होता है। दोस्तों, बहुत ही लाभकारी औषधि है, बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसका आप प्रयोग करके देखिए, आपको निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। दोस्तों, आज की वीडियो और जानकारी अगर आपको लाभकारी लगती है तो इस वीडियो को आप अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू के नोटिफिकेशन बेल को भी दबाइएगा ताकि आपको हर नई वीडियो की जानकारी मिलती रहे। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें और अपना ध्यान रखें। Okay friend, take care and bye bye.